हेलो साथियों, मैं अभिषेक स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने परिवार फिट आईटीआई पर। ये एकलव्य सीरीज़ मैं आप सबके लिए लेकर के आ रहा हूं। मध्य प्रदेश आईटीआई इंस्ट्रक्टर या इसी को ट्रेनिंग ऑफिसर के नाम से जो भी वैकेंसी आपकी निकाली गई है उसके लिए ये क्लासेस होने वाली हैं। ये पूरी की पूरी एकलव्य सीरीज़ एप्लीकेशन पे भी देखने को मिल जाएगी, इसके अलावा यूट्यूब पे भी आपको मिल जाएगी। ये क्लास सिर्फ और सिर्फ मध्य प्रदेश ट्रेनिंग ऑफिसर के लिए ही नहीं, इसके अलावा विभिन्न राज्यों में निकाली जाने वाली समय समय पर भर्तियां जो कि आईटीआई में टीचर के लिए या असिस्टेंट ट्रेनिंग ऑफिसर या आईटीआई अनुदेशक या आईटीआई इंस्ट्रक्टर के लिए यूजफुल होने वाली हैं। तो आज ये पहला दिन है, इसमें हम लोग सिलेबस परिचय पे डिस्कस करेंगे कि क्या आपको पढ़ना है, क्योंकि भारत सरकार के अंतर्गत पूरे भारत में जितनी भी आईटीआई चलाई जाती हैं उनके लिए सभी का सेम सिलेबस है टीचर बनने के लिए। तो मध्य प्रदेश ट्रेनिंग ऑफिसर में क्या क्या आपको पढ़ना है फिटर ट्रेड के लिए, उसके सिलेबस परिचय के बारे में हम लोग थोड़ा सा समझेंगे। उसके बाद फिर हम लोग बात करेंगे अपनी पहली क्लास पे। तो आज आपकी पहली क्लास भी होने वाली है, लेकिन क्लास स्टार्ट करने से पहले आपको ये पता होना चाहिए मेरे दोस्त कि आपको पढ़ना क्या है। बाकी ज़्यादा डिटेल फुल इन्फॉर्मेशन हमसे बात करना है तो एप्लीकेशन के लिंक डिस्क्रिप्शन में है। फिट आईटीआई नाम से प्ले स्टोर पे एप्लीकेशन है, वहां पर जाकर के आप व्हाट्सएप पे हमसे चैट कर सकते हैं या एप्लीकेशन पे हेल्प डेस्क में भी आप मैसेज अपना छोड़ सकते हैं। <coughs> सॉरी, चलिए ये आपका सिलेबस है। सिलेबस को हमने दो भागों में बांटा है आपकी सुविधा के लिए, जिसमें हम लोग पहला चैप्टर क्या देखेंगे, परिचय व्यवसाय यानी कि ट्रेड इंट्रोडक्शन। फिटर ट्रेड का परिचय बहुत जरूरी है क्योंकि अब आप ट्रेनिंग ऑफिसर बनने जा रहे हैं, कोई प्राइमरी के टीचर नहीं। तो मैं चीज़ों को इस बेस पर के ले, लेकर के चलूंगा क्योंकि बहुत सारे बच्चे बीटेक के हैं, डिप्लोमा के हैं, आईटीआई के हैं और आप लोग प्राइमरी के टीचर नहीं बनने जा रहे हैं, आप लोग बनने जा रहे हैं आईटीआई में ट्रेनिंग ऑफिसर या इंस्ट्रक्टर। तो देखिए सबसे पहले इंट्रोडक्शन द ट्रेड है ना, ट्रेड का इंट्रोडक्शन, फिटर ट्रेड के बारे में हम लोग समझेंगे। फिटर ट्रेड का इंट्रोडक्शन, उसके अलावा fitter trade, ITI, CITS, NIMI, NCVT, NTC, ये सब क्या होता है, एनएसक्यूएफ क्या होता है, नीमी क्या है, इन सब पे हम लोग चर्चा करेंगे। उसी के साथ ही इसमें हम लोग सेफ्टी है ना, सुरक्षा साधन के बारे में पढ़ेंगे इसी क्लास में। आज की हमारी पहली क्लास ये रहने वाली है। फिर उसके बाद अगला हमारा चैप्टर क्या रहने वाला है, माप तौल एवं मात्रकों की पद्धतियां, है ना, यानी कि मेजरमेंट सिस्टम एंड यूनिट्स। ये बेसिक चैप्टर है, आपने बेसिक फिजिक्स में भी पढ़ा होगा, साइंस में बचपन से आप पढ़ते चले आ रहे हैं। अगला हमारा जो टॉपिक है वो क्या है, मापन यंत्र एवं औजार, है ना, यानी कि मेजरिंग डिवाइस। जैसे अलग अलग मेजरिंग डिवाइस होती हैं, जैसे वर्नियर कैलिपर हो गया, माइक्रोमीटर हो गया, है ना, अलग अलग प्रकार के वर्नियर कैलिपर होते हैं, अलग अलग प्रकार के माइक्रोमीटर होते हैं, है ना, वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर होते हैं, उनके बारे में हम लोग समझेंगे सभी डिवाइसों के बारे में।
सूक्ष्म मापी यंत्र यानी कि माइक्रो मेजरिंग डिवाइस, इसमें भी हम लोग सूक्ष्म मापी यंत्र के बारे में समझेंगे, जो कि बहुत ही पॉइंटों में गणना करते हैं किसी छोटी सी छोटे पार्ट को मेजर करने के लिए। अगले नंबर पे हम लोग वेल्डिंग पढ़ेंगे, छोटा सा चैप्टर है, तीन से चार क्लास में कवर हो जाएगा। फोर्जिंग पढ़ेंगे, है ना, फोर्जिंग। अब फोर्जिंग जो mechanical से होंगे उनको पता होगा, फोर्जिंग भी हमारा इसमें फिटर में एक चैप्टर है। उसके बाद मेटलर्जी पढ़ेंगे, धातु विज्ञान, मटेरियल साइंस, जैसे हम लोग इसमें सभी धातु, अधातु, है ना, मेटल, नॉन मेटल, फिर ferrous metal, non ferrous metal, फिर फेरस मेटल में फिर हम लोग कास्ट आयरन, अलग अलग कास्ट आयरन के बारे में समझेंगे, अलग अलग स्टील के बारे में समझेंगे, अलग अलग एलॉय धातुओं के बारे में पढ़ेंगे इसमें, है ना, अलग अलग धातुओं के मेल्टिंग पॉइंट, अलग अलग धातुओं की कंडक्टिविटी, उनकी प्रॉपर्टी, इन सबको हम लोग इसी में समझेंगे, किसमें, धातु विज्ञान में। इसी में हम लोग किसी भी मेटल की, किसी भी धातु की mechanical प्रॉपर्टी यानी कि यांत्रिक गुण, फिजिकल प्रॉपर्टी यानी कि भौतिक गुण जैसे रंग, भार, द्रव्यमान, इन सब बारे में समझेंगे। mechanical प्रॉपर्टी जैसे कि प्लास्टिसिटी हो गया, इलास्टिसिटी, इलास्टिसिटी हो गया, ब्रिटलनेस हो गया, टफनेस हो गया, है ना, रेजिलियंस हो गया, इन सब बारे में हम लोग समझेंगे किसमें, आपके धातु विज्ञान में। अगला हमारा चैप्टर है हीट ट्रीटमेंट यानी कि उपसा, ऊष्मा उपचार। किसी भी धातु में, किसी भी मेटल में mechanical प्रॉपर्टी करके उसको अपने यूज में लाने लायक बनाना ही क्या कहलाता है, हीट ट्रीटमेंट कहलाता है, जिसमें हम लोग धातु को पहले किसी निश्चित टेम्परेचर तक गर्म करते हैं, फिर उसको अलग अलग कूलिंग मीडियम पर क्या करते हैं, ठंडा करते हैं। लेथ मशीन बहुत इंपॉर्टेंट है, फिटर ट्रेड की जान है, तो लेथ मशीन को हम लोग खराद मशीन हिंदी में बोलते हैं। ये चैप्टर आपका रहने वाला है, तीन से चार लेक्चर इसके जाएंगे आपके। उसके अलावा ग्राइंडिंग व्हील एवं ग्राइंडिंग मशीन, लगभग तीन लेक्चर आपके इसमें भी जाएंगे। ये क्या है आपकी सुपर फिनिशिंग प्रोसेस है। जैसे किसी ऑब्जेक्ट में आपने कटिंग की, हेक्सा से कटिंग की, आपने फाइलिंग की, उसके बाद उसको और स्मूथ बनाना है और चिकना बनाना है, तो उसके लिए हम लोग वहां पे क्या करते हैं, ग्राइंडिंग करते हैं। तो ग्राइंडिंग क्या है, ग्राइंडिंग एक प्रोसेस है और वो ग्राइंडिंग किस टूल के द्वारा की जाती है, तो वो क्या है, ग्राइंडिंग व्हील, है ना, ग्राइंडिंग पहिया, उसके द्वारा किया जाता है। इसको आपने व्यवहारिक तरीकों में देखा भी होगा। फिर हम लोग देखेंगे पावर ट्रांसमिशन, पावर को एक स्थान से दूसरे स्थान तक कैसे ट्रांसफर किया जाता है, चाहे वो आपका बेल्ट ड्राइव हो, बेल्ट ड्राइव हो, चाहे वो आपका चेन ड्राइव हो, चाहे वो आपका गियर ड्राइव हो, इन सब के माध्यम से पावर को एक शाफ्ट से दूसरे शाफ्ट पर, एक पुली से दूसरे पुली तक कैसे हम लोग ट्रांसमिट करते हैं, इसके बारे में पढ़ेंगे। फास्टनर, फास्टनर में हम लोग जैसे कि वेल्डिंग तो हम लोग ऊपर पढ़ ही लिए हैं, नट बोल्ट के बारे में पढ़ लेंगे हम लोग, स्क्रू के बारे में पढ़ लेंगे हम लोग, रिवेट्स के बारे में पढ़ लेंगे, है ना, ज्वाइंट्स के बारे में बेसिकली हम लोग पढ़ेंगे इसमें कि कौन से ज्वाइंट आपके परमानेंट होते हैं, कौन से सेमी परमानेंट होते हैं और कौन सी टेम्परेरी होते हैं। उसके बाद हम लोग क्या पढ़ेंगे, इंटरचेंजेबिलिटी यानी कि अंतर परिवर्तनीयता, इसके बारे में पढ़ेंगे। ये आपका भाग एक हो गया।
दूसरा आपको क्या पढ़ना है, कहीं से आप पढ़िए, किसी भी किताब से पढ़िए, ये चैप्टर इंक्लूड होने चाहिए आपकी ट्रेनिंग ऑफिसर एग्जाम के लिए। उसके बाद स्क्रू और थ्रेड, है ना, स्क्रू एंड स्क्रू थ्रेड के बारे में पढ़ना है। सीट मेटल यानी कि धातु चादरण कार्य के बारे में पढ़ना है। इसी में अगर हम लोग चाहें तो इसमें भी रिवेट पढ़ सकते हैं, इसके अलावा जो हम फास्टनर वाला चैप्टर है उसमें भी रिवेट करा सकते हैं। तो इन दोनों में से किसी में यूज आपका रिवेट का कहाँ होता है, सीट मेटल में ही होता है। होता है ना, पतली पतली धातु की चादरों से आप गाड़ियों, जो कार होती हैं उनकी बॉडी भी क्या है, सीट मेटल से बनाई जाती है। छोटे छोटे बॉक्स, अलमारी, इन सब क्या होते हैं, इन सब सीट मेटल से बनाए जाते हैं। फिर हम लोग पाइप तथा पाइप फिटिंग, छोटा सा प्लम्बर का पार्ट है, इसको भी पढ़ना है आपको, है ना। अलग अलग ज्वाइंट्स के बारे में पढ़ा, पढ़ना है, अलग अलग सॉकेट्स को पहचानना है, है ना, कि कौन सा क्या यूज में आता है। लैपिंग और हॉर्निंग, ये भी एक सुपर फिनिशिंग प्रोसेस है, है ना, सुपर फिनिशिंग प्रोसेस है, इसको भी ग्राइंडिंग के साथ ही हम लोग पढ़ लेंगे तो ज्यादा बेटर रहेगा। टैप और डाई, थ्रेड काटने के काम आता है। जैसे ये पेन है, पेन में बाहर की तरफ थ्रेड काटना है, चूड़ी बनाना है तो हम लोग डाई का प्रयोग करेंगे। इस पेन में होल करके इसके अंदर की तरफ, अंदर की परत में हमको चूड़ी काटना है तो हम लोग टैपिंग का प्रयोग करेंगे, टैप का प्रयोग करेंगे। तो ये इस चैप्टर में हम लोग कवर करेंगे टैप और डाई। ड्रिलिंग एवं बोरिंग, है ना, ये भी क्या है, ये भी सुराख करने की ही डिवाइसें हैं किसी भी आपके मेटल में या किसी भी पार्ट्स में। जिग और फिक्सचर, जब किसी ऑब्जेक्ट पे, किसी वर्कपीस पे हम लोग अपना ऑपरेशन कर रहे होते हैं कटिंग का, तो टूल को गाइड करने की जरूरत होती है, साथ ही साथ उस वर्कपीस को होल्ड करके, पकड़ करके रखने की जरूरत होती है, है ना। आपने कॉपी, है ना, जैसे मान के चलिए कि ये आपकी कॉपी है, है ना, इस कॉपी को आपने क्या किया, कभी स्पाइरल कराया होगा तो पहले आपको इसको पकड़ के फिक्स करना होता है, फिर आप जिस टूल से इसमें क्या कर रहे हैं, स्पाइरल कर रहे हैं, इसमें छिद्र बना रहे हैं, उसको भी गाइड करने की आवश्यकता होती है, है ना। तो वही चीज इसमें हम लोग क्या देखेंगे, आप लोग जिग और फिक्सचर को समझेंगे, रीमर हम लोग समझेंगे, फिर हम लोग फाइल और हेक्सा देखेंगे। <coughs> फाइल और हेक्सा को हम लोग स्टार्टिंग में ही देख लेंगे, वाइस को भी देख लेंगे। जनरली किस में आते हैं, ये सब टूल्स में आते हैं, ये सब टूल के चैप्टर हैं। टूल के चैप्टर हम लोग चार पांच चैप्टर एक ही साथ देख लेंगे, जैसे कि कटिंग टूल हो गया, कटिंग टूल हो गया जिसमें हम लोग क्या देख लेंगे, फाइल देख लेंगे, है ना, हेक्सा देख लेंगे, आपका चीजल देख लेंगे, छैनी जिसको बोलते हैं। उसी के अलावा हम लोग होल्डिंग टूल में क्या देख लेंगे, होल्डिंग टूल में हम लोग वाइस और क्लैंप देख लेंगे, वाइस और क्लैंप जो कि पकड़ करके रखने वाली चीजें हैं। स्ट्राइकिंग टूल में हम लोग क्या देखेंगे, चोट मारने वाले औजार जैसे कि हैमर, अलग अलग प्रकार के हथौड़े के बारे में भी आपको अध्ययन करना है। उसके अलावा फिर हम लोग मेजरिंग टूल, मेजरिंग टूल, इसके साथ साथ कहीं कहीं आपको मार्किंग टूल भी देखने को मिलता है। जब किसी ऑपरेशन में आप काम करना स्टार्ट करते हैं तो कटिंग करने से पहले आपको उसमें मार्क करना पड़ता है, है ना, तो उसके लिए हम लोग मार्किंग टूल देखेंगे।
कूलिंग एवं लुब्रिकेशन है ना, कूलिंग एंड लुब्रिकेशन, और साथ में आपका बियरिंग का चैप्टर। इतना सिलेबस आपको कवर करना है, ये सिलेबस आपको पढ़ना है। और ये सिलेबस, ये पूरा का पूरा कंप्लीट सिलेबस आपको मिलेगा हमारे आईटीआई अनुदेशक बैच में। आईटीआई अनुदेशक के नाम से हमारा बैच है, इसमें आपको वीडियो लेक्चर्स के थ्रू, वीडियो क्लासेस के थ्रू ये सारी क्लासेस मिल जाएंगी। साथ ही साथ हमारे द्वारा हाथ से लिखी हुई नोट्स, कॉपी पे उसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा, जिसको हमने क्या नाम दिया है, क्लास नोट्स। इसको आप लोग हैंड रिटन नोट्स बोलेंगे। इसको आप लोग क्या बोलेंगे, हैंड रिटन नोट्स। ये आप कोर्स के अलावा अलग से भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने कोर्स के साथ कंपाइल कर दिया है। इसके अलावा मॉक टेस्ट, दस टेस्ट मैं आपको इसमें प्रोवाइड कर रहा हूँ, दस टेस्ट, जो कि किसमें, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में रहेगा, है ना सारा। इसकी फीस चार सौ निन्यानवे रुपये है, पाँच सौ रुपये, फोर नाइन नाइन, कुछ मार्केटिंग स्ट्रैटेजी है एप्लीकेशन वालों की, इस वजह से रखा गया है। चार सौ निन्यानवे इसकी फीस है। इसकी वैलिडिटी एक साल तक है, है ना, इसकी वैलिडिटी एक साल तक है। तो एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे, वहां पर जाएंगे, फिटर सेक्शन को सेलेक्ट करेंगे, सेव करेंगे और इस बैच में एनरोल करेंगे आप लोग। अब हम लोग बढ़ते हैं आगे। हमारा पहला चैप्टर क्या था? हमारा पहला चैप्टर था ट्रेड इंट्रोडक्शन। क्या था मेरे दोस्त? ट्रेड इंट्रोडक्शन। ट्रेड इंट्रोडक्शन यानी कि परिचय, परिचय, ट्रेड का परिचय। आप सबको पता है कि जो आपकी फिटर ट्रेड है वो mechanical ग्रुप की, यानी कि mechanical इंजीनियरिंग ग्रुप की एक समूह की एक ट्रेड है, जिसमें प्रोडक्शन का मैक्सिमम पार्ट कवर होता है। फिटर क्या है? एक इंजीनियरिंग ग्रुप की ट्रेड है जो दो वर्षों में trade theory, workshop calculation and science, engineering drawing और Employability skills, employability skill subjects के साथ कंप्लीट कराई जाती है, कंप्लीट कराई जाती है। बेसिक सा परिचय तो ये हुआ। अब आपको ये पता है कि ये सब कहाँ पे आपको मिलेगा, ये फिटर ट्रेड कहाँ पे मिलती है? आईटीआई कॉलेज में मिलती है। तो सवाल यहाँ पे ये भी बनता है कि आईटीआई, आईटीआई का पूरा नाम इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट। सवाल बनेगा किसी भी ट्रेड में, हर एक ट्रेड में ये चैप्टर कॉमन है, ट्रेड परिचय, ठीक है। तो आईटीआई मतलब कि इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट।
इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, इसको हम लोग हिंदी में क्या बोलते हैं? औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान, औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान। क्लियर हुआ? देखिए जो आईटीआई है आपकी, उसका उद्देश्य उसका उद्देश्य यही था कि अलग-अलग उद्योगों में स्किल वर्कर को भेजना, साथ ही साथ स्वयं रोजगार करके बेरोजगारी को कम करना। ये किसका उद्देश्य रहा था आपकी आईटीआई का। अब जो ये आईटीआई चलाई जाती थी, है ना, ये तो दो वर्षों का कोर्स है, ये तो पता चला आपको, ये भी आपसे पूछा जाएगा। बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिनको पता ही नहीं होगा, है ना, कि फिटर ट्रेड कितने वर्षों का है। डीजल मैकेनिक बोले तो वो एक वर्षों का है। mechanical ग्रुप के ज्यादातर बच्चे डीजल मैकेनिक या फिटर ट्रेड को सेलेक्ट करेंगे। तो ये क्या है, दो साल की एक ट्रेड है। ये आईटीआई जो आप देख रहे हैं 2017 और 18 की रिपोर्ट के अनुसार जितने जितने आईटीआई आपके हैं, टोटल कितने आईटीआई हैं आपके पास, लगभग चौदह हजार, है ना, चौदह हजार, लगभग चौदह हजार नौ सौ आईटीआई आपके पास कॉलेज हैं, चाहे वो गवर्नमेंट हो चाहे वो प्राइवेट हो। ये 2018 का डाटा है, इसके बाद कोई डाटा नया पब्लिक नहीं किया गया। लगभग इतने टोटल कॉलेज हैं। अब देखिए डाटा तो ये भी है कि इन सब कॉलेज में टोटल कितनी सीट हैं, लेकिन वो इतना मैटर नहीं करता है क्योंकि बहुत डेप्थ में चीज़ें हो जाएंगी। पूछने के लिए, सवाल पूछने के लिए आयोग के पास आप, आपके लिए बहुत सारे और भी क्वेश्चन हैं, लेकिन ये है टोटल कॉलेजों की संख्या लगभग कितनी है, चौदह हजार नौ सौ टोटल कॉलेज हैं, या इसको आप पंद्रह हजार भी कर सकते हैं, ठीक है, फिफ्टीन के टोटल पंद्रह हजार के आसपास कितनी है आईटीआई कॉलेज हैं। अब इन सभी आईटीआई कॉलेज में क्या है मेरे दोस्त, इन सभी आईटीआई कॉलेज में आगे बढ़ें क्या, इन सभी आईटीआई कॉलेज में क्या है, अलग अलग ट्रेड पढ़ाई जाती हैं, है ना। कितनी ट्रेड हैं, लगभग 126 ट्रेड हैं, 126 ट्रेड हैं, 126 ट्रेड हैं। इन 126 ट्रेड को फिर से बांटा गया दो समूहों में। दो समूह में कैसे बांटा गया, एक हुई आपकी इंजीनियरिंग ट्रेड और एक क्या हुई आपकी non engineering trade. Engineering trade और एक क्या हुई आपकी non engineering trade. Engineering trade में लगभग आपकी कितनी ट्रेड आती हैं, तो वो आती हैं आपकी तिहत्तर। कितनी ट्रेड आती हैं, तिहत्तर। अब इंजीनियरिंग ट्रेड का मतलब क्या हुआ कि जैसे mechanical इंजीनियरिंग के अंतर्गत आने वाली जो भी ट्रेड हैं वो सब किस में कही जाएंगी, इंजीनियरिंग ट्रेड में कही जाएंगी। सिविल इंजीनियरिंग की कैटेगरी में आने वाली जितनी भी ट्रेड हैं उनको क्या कहा जाएगा, सिविल इंजीनियरिंग की ट्रेड कही जाएगी और साथ ही साथ वो इंजीनियरिंग वाले समूह में आएंगी।
अब देखिए नॉन इंजीनियरिंग में अगर आप जाएंगे तो लगभग 48 ट्रेड क्या है आपकी नॉन इंजीनियरिंग है। जैसे नॉन इंजीनियरिंग में जैसे कॉस्मेटोलॉजी हो गया आपका, फैशन डिजाइन हो गया, ये सारी क्या है नॉन इंजीनियरिंग है। फिटर हो गया, टर्नर हो गया, मशीनिस्ट हो गया, Welder हो गया, प्लम्बर हो गया, है ना, ड्राफ्टमैन सिविल हो गया, ड्राफ्टमैन mechanical हो गया, डीजल मैकेनिक हो गया, मोटर मैकेनिक व्हीकल हो गया, ये सारी ट्रेड किसमें आती हैं आपकी इंजीनियरिंग में आती हैं। इंजीनियरिंग ट्रेड की एक खासियत ये भी है कि इसमें आपको एक सब्जेक्ट जो एक्स्ट्रा पढ़ना होता है वो क्या है आपका engineering drawing. Engineering drawing compulsory होती है आपकी इंजीनियरिंग ट्रेड। तो टोटल नॉन इंजीनियरिंग ट्रेड की संख्या कितनी हुई, लगभग 48 हुई, है ना। इतनी ज्यादा ट्रेड हैं कि आप उनका नाम याद नहीं रख सकते हैं, है ना। उसके अलावा फिर भी आप देखेंगे कि 73 और 8 है ना, कितना हुआ, 121 ही हुआ। 5 ट्रेड अभी बच गई हैं, 5 ट्रेड। तो वो 5 ट्रेड किसके लिए रिजर्व की गई हैं, बहुत छोटी छोटी अलग टाइप की ट्रेड होती हैं जो दृष्टिबाधित छात्रों के लिए हैं, दृष्टिबाधित छात्रों के लिए 5 ट्रेड है। अब देखिए इसके बाद एक छोटा सा सवाल और बन सकता है, वो ये बन सकता है कि जो भी आईटीआई कॉलेज में सिलेबस चल रहा है, क्या पढ़ना है ये निर्धारित कौन करता है और किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आपकी जो है ये ट्रेड आती है, है ना, या आईटीआई जो है आपकी किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आती है। देखिए जब आप जाएंगे अपने आईटीआई कॉलेज में, वहां पे जब आप देखेंगे उस आईटीआई कॉलेज में एक डीजीटी नाम का शब्द आपको दिखेगा, डीजीटी, डीजीटी, डीजीटी नाम का आपको शब्द दिखेगा। इसका मतलब क्या होता है, डायरेक्टरेट ऑफ जनरल ट्रेनिंग। क्या होता है, directorate of general training of, इसके फुल फॉर्म ही पूछे जा सकते हैं आपसे, ठीक है भाई। टीचर बनने जा रहे हो, अब आप कोई ऐसे एग्जाम की आपको टेक्नीशियन नहीं बनना है, आप जाओगे तो आपको ये सब पता होना चाहिए। पूछने के तो आपसे ये भी पूछ लेगा कि एक आईटीआई कॉलेज सबसे बड़ा कौन होता है, सबसे छोटा कौन होता है, ट्रेनिंग ऑफिसर का काम क्या होता है, वर्कशॉप इंस्ट्रक्टर का काम क्या होता है, प्रिंसिपल का काम क्या होता है, क्लर्क का काम क्या होता है। लेकिन अब आप लोग प्राइमरी टीचर की तैयारी तो कर नहीं रहे हैं, तो मैं अंदाजा यही लगा रहा हूं कि आपको ये सारी चीजें पता होंगी, जो नहीं पता है वो मैं आपको बता रहा हूं। ये क्या हो गया आपका डीजीटी हो गया। उसके बाद फिर आप देखेंगे डीजीटी के साथ ही आपको, एक मिनट, हाँ, डीजीटी के ही साथ आपको देखने को मिलेगा क्या, एमएसडीई। एमएसडीई ये क्या है, ये मिनिस्ट्री है, ministry of skill development and entrepreneurship, है ना, यानी कि उद्यमिता। तो ये जो आपकी आईटीआई चलती है वो किसके तहत चलाई जाती है, ministry of skill development and entrepreneurship.
Ministry of skill development and entrepreneurship, entrepreneurship है ना, ये इसके अंतर्गत चलाई जाने वाली संस्था है आपकी आईटीआई। गवर्न कौन करती है आपकी? DGT, directorate of general training. अब देखिए सीटीएस, जो आप आईटीआई करने जाते हैं ना, तो अगर आप आईटीआई में आपने नाम लिखवाया तो आपको किस स्कीम के तहत कोई ना कोई योजना होती है जिसमें आपको लाभ मिलता है, तो आईटीआई कॉलेज में जो आपको पढ़ाया जाता है तो क्या ये लाभ आपको दिया जा रहा है, तो ये स्कीम को आप क्या बोलेंगे? ये स्कीम कही जाती है क्राफ्ट ट्रेनिंग स्कीम। क्या कही जाती है आपकी? Craft training scheme, craft training scheme. CTS का मतलब क्या होता है? Craft training scheme. इसके अलावा एक सीआईटीएस होता है जो अलग अलग राज्यों में टीचर बनने के लिए आईटीआई में अब कंपलसरी कर दिया गया है, वो सीआईटीएस अलग चीज है। सीटीएस का मतलब यह है कि अब आप आईटीआई कर रहे हैं। उसके बाद जो आपकी सारी की सारी रिजल्ट हो गया, मार्कशीट हो गया, है ना, आपका सिलेबस हो गया, क्या पढ़ना है, ये सारा निर्धारित करने वाला बोर्ड है आपका, वो क्या है आपका? एनसीवीटी। क्या है आपका? एनसीवीटी, जो कि कहाँ निर्धारित करता है? केंद्र में, पूरे भारत देश में। NCVT, national council for vocational training, national council for vocational training, है ना, ये क्या है? पूरे के पूरे देश में लगता है, national council for vocational training. इसके अलावा कुछ राज्यों में अलग से एससीवीटी चलता है, तो एससीवीटी यानी कि कुछ राज्यों के लिए ही मान्य होता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? State council for vocational training. क्या बोलते हैं? State council for vocational training. अब देखिए एनसीवीटी में अगर आपने एडमिशन लिया तो आपको जो सर्टिफिकेट मिलेगा उसको क्या बोलेंगे हम लोग? एनटीसी बोलेंगे, मतलब कि नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट। क्या बोलेंगे हम लोग? National trade certificate, national trade certificate. इसके अलावा अगर आपने एससीवीटी में एडमिशन लिया है, किसी स्टेट बॉडी में एडमिशन लिया है, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे? State trade certificate, state trade सर्टिफिकेट बोलेंगे, है ना। ये क्या है आपका एसटीसी। तो एससीवीटी जो आपको प्रमाण पत्र देगा, जो आपको सर्टिफिकेट देगा, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, एसटीसी बोलेंगे। और एनसीवीटी जो आपको सर्टिफिकेट देगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे, एनटीसी बोलेंगे। अब ये पढ़ने की जरूरत क्यों पड़ रही है? आप ट्रेनिंग ऑफिसर बन जाओगे, वहां बच्चा पूछेगा सर एनसीवीटी क्या है, तो आप क्या बताओगे? एसटीसी क्या है सर, हमारा एनटीसी क्या होता है, तो क्या बताओगे आप? सर आईटीआई क्या है, तो क्या बताओगे? इसलिए ये सवाल भी आपसे एक क्वेश्चन बन सकता है, लेकिन छोड़ना तो कुछ नहीं है, उद्देश्य हमारा और आपका यही होना चाहिए। क्लियर है दोस्त? चलो भाई, उसके अलावा फिर आगे हम लोग आते हैं। ये आपका सर्टिफिकेट मिलता कैसे है? आपने दो साल की आईटीआई कंप्लीट की, उसके बाद आपका एक एग्जाम होगा। कैसा एग्जाम होगा? या तो सीबीटी होगा या तो ओएमआर होगा। तो अब ओएमआर नहीं होता है, अब होता है सीबीटी। सीबीटी का मतलब क्या होता है? कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, है ना, जो आपका आईटीआई इंस्ट्रक्टर या ट्रेनिंग ऑफिसर का भी यही एग्जाम होगा। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं? कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट बोलते हैं। और ये जो टेस्ट होता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं? एआईटीटी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? All India trade test, all India trade test बोलते हैं इसको, है ना। तो ऑल इंडिया ट्रेड टेस्ट होता है। इसके बाद अगर आपने एनसीवीटी में एडमिशन लिया है तो आपको एनटीसी दिया जाएगा, अगर आपने एससीवीटी में एडमिशन लिया है तो आपको एसटीसी दिया जाएगा। इतनी सी बात क्लियर होनी चाहिए आपकी। फिर आते हैं हम लोग एनएसक्यूएफ में। तो एनएसक्यूएफ, जब भी आप कोई निमी की बुक परचेस करेंगे या आपका विद्यार्थी जो आपके आईटीआई कॉलेज में पढ़ रहा होगा, आप ट्रेनिंग ऑफिसर बन गए हैं, तो उसमें लिखा रहेगा एनएसक्यूएफ लेवल फाइव। अभी एनएसक्यूएफ लेवल सिक्स कहीं कहीं सीआईटीएस में चलाया जा रहा है, लेकिन फाइव अपडेटेड वर्जन है। तो वन टू थ्री फोर फाइव ये क्या है? ये एक श्रेणी है, एक लेवल है आपके एनएसक्यूएफ का। एनएसक्यूएफ का मतलब क्या होता है? एनएसक्यूएफ का मतलब होता है नेशनल स्किल क्वालिफिकेशन फ्रेमवर्क। क्या होता है? नेशनल स्किल क्वालिफिकेशन फ्रेमवर्क, ये इसका मतलब होता है। ये क्या है? स्तर है, अपडेटेड वर्जन, सिलेबस का आपके अपडेटेड वर्जन, जैसे जैसे अपडेट होता है वैसे वैसे आपका एनएसक्यूएफ लेवल क्या है, फाइव टू सिक्स चलता रहता है, सेवन एट नाइन टेन, है ना। तो अभी फाइव और फाइव से बहुत ऊपर जा रहा है तो सिक्स तक चल रहा है, ठीक है। तो ये आपकी बेसिक बेसिक ट्रेड इंट्रोडक्शन हो गई। मुझे नहीं लगता कि इसके अलावा और भी कुछ चीजें आपसे पूछी जाएंगी। क्लियर है? अब देखिए आज का हमारा चैप्टर क्या था, ट्रेड इंट्रोडक्शन एवं सेफ्टी यानी कि सुरक्षा। अब आते हैं हम लोग किसमें, सुरक्षा। आपका अगला टॉपिक क्या है, सुरक्षा। देखिए सुरक्षा जो है आपका, सामान्यतः दुर्घटनाएं जो है अपने आप नहीं होती हैं, आपको पता है, है ना। जो दुर्घटनाएं होती हैं वो ऑटोमेटिक तो हो नहीं जाती हैं, इनके पीछे कोई ना कोई क्या होता है दोस्त, कारण होता है। अधिकांश दुर्घटनाओं को टाला जा सकता है।
अधिकांश दुर्घटनाएं टाली जा सकती हैं। कैसे? जो कि आप सेफ्टी करके, सुरक्षा अगर आप बरतेंगे बढ़िया तरीके से तो अधिकांश दुर्घटनाएं क्या कर सकती हैं, टाली जा सकती हैं। अच्छे शिल्पकार के पास विभिन्न सुरक्षा के पूर्व उपाय की जानकारी होती है। वह स्वयं को तथा अपने साथ के कारीगरों को तथा उपकरण को क्षति होने से बचा सकता है। इसके लिए प्रत्येक व्यक्ति को सुरक्षा के नियमों का पालन करना चाहिए। ये क्या है? सुरक्षा है ना, सुरक्षा है ये। अब देखिए, जब सुरक्षा सुरक्षा है तो सुरक्षा किन किन चीजों की सुरक्षा आप कर सकते हैं। आपने पीछे देखा कि आप तो एक जनरल सुरक्षा, सामान्य सुरक्षा का मतलब क्या हो गया कि आप किसी वर्कशॉप में घुस रहे हैं या किसी आईटीआई में घुस रहे हैं या आप अपने कॉलेज में ही घुस रहे हैं, तो आप सबसे पहले ये मेंटेन करके रखें कि कहीं पे फर्श में पानी वानी ना पड़ा हो, तेल ना गिरा हो, ऑयल ना गिरा हो, सामान टूल इधर उधर ना फेंके हो, यानी कि जनरल चीज़ों का ध्यान दें कि कोई पता चला चल रहा है और उड़क के क्या हो वो गिर जाए, तो इस प्रकार की कोई समस्याएं ना हो, उनको हम लोग किसमें कंडीशन में रखेंगे, जनरल सुरक्षा में। जैसे साफ सफाई, साफ सफाई है ना, साफ सफाई भी किसमें आ जाता है आपका, जनरल सुरक्षा में आ जाता है। ये सवाल बना था किसी स्टेट के आईटीआई इंस्ट्रक्टर में कि सुरक्षा जो है आपकी कितने प्रकार की होती है, तो तीन प्रकार की सुरक्षा होती है, एक, दो और तीन। पहला नंबर जनरल सुरक्षा, जैसे कि साफ सफाई हो, फर्श पे चीजें ना पड़ी हो, सामान इधर उधर ना फेंके हो, इस टाइप के मशीनों की जो उचित पोजीशन है वहां पे वो सारी चीजें रखी होनी चाहिए। पर्सनल सुरक्षा का मतलब क्या है कि आप किसी वर्कशॉप में घुस रहे हैं तो आपके बाल बड़े ना हो, आपकी शर्ट की आस्तीन खुली ना हो, है ना, आपके जो पैंट हैं वो पुराने मूवी के अमिताभ बच्चन वाले ना हो, है ना, यानी कि बाहर आपके जो जूते हैं वो मोटे शोल वाले हों और ऊपर से क्या है थोड़ा सा रफ एंड टफ हो, जिससे कि कोई सामान गिरे तो आपके पैर में चोट ना आए, वो आपकी पर्सनल सुरक्षा से रिलेटेड हो गया। ये सब बहुत ज़्यादा पढ़ाने की जरूरत नहीं है, ये सब बेसिक चीज़ें हैं, आप लोग समझ सकते हैं। मैं बस बता रहा हूँ, नोट्स आपको मिलेगी, ठीक है, नोट्स में सारी चीज़ें लिखी रहेंगी शुद्ध एकदम भाषा में। मशीन की सुरक्षा, मशीनी की सुरक्षा का मतलब क्या है कि मशीन, जैसे मशीन कोई काम, जैसे लेथ मशीन आप चला रहे हैं, अब लेथ मशीन में आपको टूल बदलना है, है ना, तो चक को आप खोल रहे हैं तो सबसे पहले मशीन को पावर ऑफ करें, चक को देखें कि किस इक्विपमेंट्स उसको खोलना है, वो सारे इक्विपमेंट्स अपने पास रखें, है ना। मशीन पे कभी भी चलती हुई मशीन पे कोई भी जॉब ना लगाएं, है ना। इस प्रकार की जो सुरक्षा है वो मशीनों की सुरक्षा के अंतर्गत आती है। देखिए अगर आप आगे बढ़ेंगे तो पर्सनल सुरक्षा से रिलेटेड हमने एक फिगर दिखाया है आपको, इसको आप देख करके आसानी से अंदाजा लगा सकते हैं। जैसे इधर वाला जो है वो सेफ है, इधर वाला क्या है आपका अनसेफ है, इधर वाला क्या है आपका अनसेफ है। देखिए जैसे आपके पास अगर शॉर्ट हेयर है, आपके छोटे हेयर हैं, तो आपका मशीनों में फंस करके बाल उलझेगा नहीं और दुर्घटना नहीं होगी, ये पर्सनल सुरक्षा हो गई। इधर आप देखेंगे अनसेफ वाला लड़का क्या किया है, बड़े बड़े बाल रखा हुआ है। फिर आप देखेंगे कि जो आपकी आस्तीन है वो क्या है, पूरी तरह से फोल्ड है बढ़िया से, और यहाँ पे आप देखेंगे कि लूज फिट करके यहाँ तक पूरा एकदम शर्ट खुला हुआ है इसका।
उसी प्रकार से आप देखेंगे कि इसकी पॉकेट में होल है, इसका जो जेब है, जेब में कभी भी होल नहीं होना चाहिए। कोई टूल आपने जेब में रखा और नीचे फिसल करके आपके लग गया है ना, तो इस प्रकार से कोई समस्या ना हो। देख रहे हैं ना, ये आपके जो आपके पैंट हैं बहुत बड़े हैं, आपके जो जूते हैं बहुत ही लाइट वेट है, बहुत हल्के हैं। इसके अपोजिट में आप सेफ्टी बूट्स यूज कर सकते हैं, है ना। आप क्या कर सकते हैं, करेक्ट अपनी पैंट पहन सकते हैं। बटन आप क्या कर सकते हैं, पूरी प्रॉपर तरीके से बंद होनी चाहिए। ये क्या है, आपकी पर्सनल सुरक्षा के अंतर्गत आएगा। जब आप किसी वर्कशॉप में या आपके जो ट्रेनीज हैं आईटीआई में जो बच्चे पढ़ रहे हैं वो भी घुसें तो आप इस चीज़ को इंश्योर करें कि वो तरीके से आप जो है काम कर रहे हो। ठीक है, चलो भाई आगे बढ़ें। देखिए अब आप देखेंगे पर्सनल सुरक्षा के लिए एक पीपीई किट का नाम आपने सुना होगा। ये कोविड में खूब ज्यादा प्रचलन इसका चला, पीपीई किट, पीपीई किट, उसके पहले किसी को नहीं पता होता था। हालांकि कोविड के आने से पीपीई किट का प्रचलन बढ़ गया है। तो पीपीई किट का मतलब क्या है, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट। इसका फुल फॉर्म भी आपसे पूछा जा सकता है कि पीपीई किट का फुल फॉर्म क्या होता है। तो इसका फुल फॉर्म होता है मेरे दोस्त, होता है आपका पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट। अब देखिए ये दो प्रकार की होती है, नॉन रेस्पिरेटरी और रेस्पिरेटरी। मतलब कि एक पीपीई किट होती है जो सांस के लिए होती है, आपके श्वसन के लिए। जैसे कोविड में जो पीपीई किट चली थी वो सांस लेने के लिए, सांस में किसी प्रकार की कोई समस्या ना हो, कोई दूषित गैसें ना पहुंचे, इसके लिए जो पीपीई किट यूज की जा रही थी वो क्या यूज की जा रही थी आपकी रेस्पिरेटरी पीपीई किट। इसके अलावा नॉन रेस्पिरेटरी पीपीई किट, जैसे आपके हाथों की सुरक्षा, आपके आंखों की सुरक्षा, आपके पैरों की सुरक्षा, आपके शरीर की सुरक्षा, वो किस में आ जाती है आपकी नॉन रेस्पिरेटरी पीपीई किट। देखिए जैसे इस पीपीई किट में आप देखेंगे कि यहाँ पे क्या लग, लगा हुआ है, ये आपका चेहरे की सुरक्षा के लिए इसने एक हेलमेट लगा करके रखा है वेल्डिंग का। यहाँ पे इसने क्या लगा के रखा है, ग्लव्स लगा के रखा है। एक पूरा एप्रन होता है, जो ऐसे बॉडी पे खाना बनाते हुए जो शेफ पहनते हैं, आपने देखा होगा, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एप्रन बोलते हैं। ये सारे मटेरियल किसके होने चाहिए, आपके लेदर के होने चाहिए। मटेरियल भी कई बार पूछा गया है, लेदर के होने चाहिए, क्योंकि आपकी जो ट्रेड है उसमें आपको वेल्डिंग भी करना है, ग्राइंडिंग भी करना है, कटिंग ऑपरेशन भी करना है। इसका मतलब हॉट वर्क का काम आपको हमेशा लगा ही लगा रहेगा। और जो लेदर होता है, प्योर लेदर होता है, उसमें आग लगने की संभावनाएं कम होती हैं, है ना। यहाँ पे आप देखेंगे लेग गार्ड, पैरों की सुरक्षा के लिए लेग गार्ड लगा हुआ है। तो ये सब पीपीई किट के अंतर्गत आएगा। अब देखिए पीपीई किट के कुछ नंबरिंग है, जैसे आपसे पूछ लेगा पीपीई किट वन का मतलब क्या है, तो पीपीई किट वन का मतलब क्या है, हेलमेट। एकदम सबसे पहले टॉप पे पहुंचिए, फिर सबसे नीचे पहुंचिए। याद करने का तरीका मैं बता रहा हूं। एक नंबर सबसे पहले हेलमेट, सबसे जरूरी है हेलमेट। आप बाइक चलाते हैं तो आपका सर बचा रहना जरूरी है, क्योंकि जैसे ही आप टकराते हैं और आपके सर में कोई चोट हुई तो फिर वो बहुत मुश्किल हो जाता है। इसलिए वन नंबर पे टॉप पे क्या रखा गया, हेलमेट रखा गया। सेकंड नंबर पे क्या है मेरे दोस्त, सुरक्षा जूते, है ना। तो सबसे पहले सबसे ऊपर, फिर सबसे नीचे सेकंड नंबर पे। फिर आप पीपीई किट थ्री में जाएंगे तो स्वास्थ्य संबंधी उपकरण। फिर पीपीटी किट फोर पे जाएंगे तो भुजाएं तथा हाथ की सुरक्षा। पीपीई नंबर फाइव पे जाएंगे तो आंखों तथा चेहरे की सुरक्षा, जो यहाँ पे शील्ड लगाई गई है, है ना।
उसके बाद पीपीई किट नंबर सिक्स पे जाएंगे तो सुरक्षात्मक कपड़े पूरा कवर करने के लिए। पीपीई किट सेवन यानी कि कानों की सुरक्षा के लिए, कहीं पे बहुत ज्यादा शोर हो रहा है तो कानों में भी ईयर मफ लगाए जाते हैं, उसको हम लोग किस पीपीई नंबर पे रखते हैं तो सेवन। ये नंबरिंग याद रखना है, याद रखना है मतलब याद रखना है। पीपीई किट नंबर एट में क्या रखते हैं हम लोग? सुरक्षा बेल्ट उपकरण। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। मशीनों की सुरक्षा, इसके बारे में मैंने आपको बताया कि मशीनों की कैसे देखभाल करनी है। अब देखिए, इन सभी सुरक्षात्मक नियमों का पालन करने के लिए कुछ चिन्ह बनाए गए जो कि आपको रोड में, हॉस्पिटल में, किसी क्लिनिक में, है ना, आरटीओ ऑफिस आप जाते हैं वहां पे, किसी बड़ी लैब में, किसी वर्कशॉप में, किसी इंडस्ट्री में देखने को जरूर मिलता होगा, किसी पेट्रोल पंप पर आपको देखने को मिलता होगा। क्या मिलता है? सुरक्षात्मक चिन्ह। क्यों बनाया गया ये? सभी सुरक्षात्मक नियमों का पालन करने के लिए, पालन करवाने के लिए क्या बनाया गया? सुरक्षात्मक चिन्ह बनाया गया। अब ये सुरक्षात्मक चिन्ह को हम लोग चार कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। ये भी पूछा जाता है कि सुरक्षात्मक चिन्ह जो है वो कितने प्रकार के होते हैं? वो होते हैं आपके चार प्रकार के। पहला सुरक्षात्मक चिन्ह निषेधात्मक चिन्ह होता है। निषेधात्मक चिन्ह का मतलब क्या है? प्रोहिबिटेड साइन। इसका मतलब क्या है? किसी भी चीज की मना करना, किसी भी चीज के लिए मना करना, निषेध, यानी कि ये काम यहाँ पे करना ही नहीं है, कुछ भी हो जाए। जैसे आपने पेट्रोल पंप पे देखा होगा कि ये सिंबल आपको दिखा होगा, ये सिंबल आपको दिखा होगा। देखिए इसमें सवाल क्या बनेगा? सवाल ये बनेगा कि आपसे ये फिगर दिखा देगा और पूछेगा, सिर्फ इतना रहेगा और ये चार ऑप्शन रहेगा। ऑब्जेक्टिव क्लास प्लेलिस्ट में पड़ी हुई है, है ना, fitter trade theory full course के नाम से, उसका ऑब्जेक्टिव को जरूर देखिएगा, कॉन्सेप्ट क्लियर होगा आपका। पूछेगा कि ये कौन सा चिन्ह है, तो आपको पकड़ना है कि ये कौन सा चिन्ह है। तो कैसे आप जांचेंगे? देखिए जो निषेधात्मक चिन्ह होगा ना मेरे दोस्त, उसकी आकृति जो होगी क्या होगी? वो गोल होगी हमेशा। आकृति क्या होगी? गोलाकार होगी, यानी कि उसमें सर्कल बना होगा। आकृति कैसी रहेगी उसकी? गोलाकार रहेगी। देखिए वृत्ताकार। इसका कलर कैसा रहेगा? श्वेत पृष्ठभूमि, सफेद। इसका जो बैकग्राउंड, जो पीछे वाला पोर्शन आप देख रहे हैं ना, देखिए ये पूरा सफेद है, ये पूरा सफेद है, है ना। और ये सिंबल कैसा है आपका? काला है, ये सिंबल काला है। और ये जो पूरा रेड रेड सर्कल आपको दिख रहा है ये क्या है? ये रेड कलर का रहता है, यानी कि लाल, यानी कि सख्त मना किया जा रहा है, रेड सिग्नल है इस चीज के लिए। और ये सिंबल किसके लिए बता रहा है कि यहाँ पे धूम्रपान करना मना है। क्लियर है? यहाँ पे लिखा हुआ है, क्या मुझे लिखने की जरूरत है? इसका जो रंग है वो श्वेत पृष्ठभूमि है और इसके बॉर्डर का जो कलर है वो क्या होता है आपका? रेड होता है। क्या होता है आपका? रेड होता है। यही इसको पहचानने का तरीका है, बहुत बढ़िया तरीका है ये। उसके बाद हम लोग आएंगे कहाँ पे? सूचनात्मक चिन्ह पे। सूचनात्मक चिन्ह का मतलब क्या है कि किसी भी चीज की इंफॉर्मेशन दी जा रही है, जानकारी दी जा रही है आपको। जैसे सड़क पे आप जा रहे हैं, सड़क पे आपने कई बार देखा होगा कि एक छोटा सा बोर्ड लगा होता है, उस पर प्लस का सिंबल लगा होता है, ग्रीन कलर से उसका बैकग्राउंड रहता है, आपने देखा होगा ये, है ना। तो सूचनात्मक चिन्ह का मतलब क्या है? इंफॉर्मेशन देना। यहाँ पे है क्या आपका इंफॉर्मेशन देना, इंग्लिश में भी लिखा हुआ है। इसकी जो आकृति होती है।
इसकी आकृति वर्गाकार या आयताकार होती है, आयताकार होती है। क्लास बड़ी तो नहीं हो रही है, अगर बोरियत महसूस होगा तो किस्तों में क्लास को जरूर देखिएगा, ठीक है। चलिए थोड़ा थोड़ा करके स्पीड में कर लीजिएगा। वर्गाकार या आयताकार होता है। इसकी जो, इसका जो बैकग्राउंड होता है बस वही याद रखिएगा। आप सड़क पे जाते हैं तो प्लस का सिंबल बना होता है, वहां पे हरा हरा पूरा का पूरा बैकग्राउंड कैसा होता है, हरा होता है, है ना। तो यहाँ पे आप क्या देखेंगे कि हरे पृष्ठभूमि पर सफेद चिन्ह होता है। कैसा होता है? तो बैकग्राउंड कैसा होगा, बैकग्राउंड ग्रीन है ना, और व्हाइट सिंबल, व्हाइट चिन्ह होगा आपका, है ना। ये किसका हो गया आपका, सूचनात्मक चिन्ह हो गया। उसके बाद आते हैं हम लोग अनिवार्य चिन्ह। अनिवार्य चिन्ह का मतलब क्या हो गया कि मैंडेटरी साइन। अगर आप किसी भी वर्कशॉप में, किसी भी स्कूल में, किसी भी कॉलेज में घुस रहे हैं और ये सिंबल आपको दिख गया तो ये आपको करके ही अंदर जाना है, वरना प्रवेश वर्जित है। ये क्या था कि आपको ये करना ही नहीं है। अगर आप वहां पे आप घुस रहे हैं तो ये चीजें आपको करनी ही नहीं किसी हाल में। लेकिन वहीं पे आप अनिवार्य चिन्ह में जाएंगे, मैंडेटरी साइन में जाएंगे, तो इसका मतलब क्या है कि अगर आप किसी वर्कशॉप में, किसी इंडस्ट्री में, किसी भी बिल्डिंग में आप घुस रहे हैं तो ये काम आपको करके ही अंदर जाना है। इसकी भी आकृति कैसी होती है? इसकी भी आकृति होती है वृत्ताकार, लेकिन इसका बैकग्राउंड कैसा होता है, वो होता है नीला, है ना। इसका आप पहचानेंगे कैसे? अनिवार्य का ये नी निकालेंगे आप लोग तो क्या आ जाएगा आपका, नीला आ जाएगा, है ना, नीला गोलाकार और सफेद चिन्ह, सफेद चिन्ह होता है मेरे दोस्त। कैसा होता है आपका चिन्ह? सफेद होता है। ये क्या होता है? अनिवार्य सिंबल होता है। जैसे इसका मतलब क्या है कि ग्लव्स लगा करके अंदर घुसना जरूरी है, आप ग्लव्स लगाए बिना नहीं जा सकते। आते हैं हम लोग लास्ट में वार्निंग साइन का मतलब क्या है? चेतावनी चिन्ह। ये आपको चेतावनी दे दिया है ना, चेतावनी दिया, आप मानो या ना मानो वो आपका रिस्क है। जैसे आप कहीं सड़क पे जा रहे होते हैं तो लिखा होता है, रेलवे स्टेशन पे आपने देखा होगा कि जो दीवार होती हैं लोहे की बनी होती हैं, है ना, उसमें जो है एक त्रिभुज बनकर के ऐसे, और उसमें एक खोपड़ी बनी होती है, है ना, और लिखा होता है 440 वोल्ट, है ना, या 4400 वोल्ट या 3600 वोल्ट, यानी कि वो चेतावनी दे रहा है कि भाई इस दीवार में बिजली का खतरा है, अब आप अपना रिस्क पर इसको टच कर सकते हो। इसकी आकृति कैसी होती है? इसकी आकृति त्रिभुजाकार होती है। चित्र क्या पूछेगा? चित्र यही पूछ लेगा, ऐसे बना रहेगा, पूछेगा ये किस प्रकार का चिन्ह है, तो आप बताएंगे चेतावनी चिन्ह, इस त्रिभुजाकार की वजह से। ये गोलाकार रहेगा, रेड कलर का रहेगा, क्रॉस रहेगा, तो आप तुरंत जा, जान जाएंगे कि क्या है आपका ये, ये आपका निषेधात्मक चिन्ह है, यानी किसी न किसी चीज को रोका जा रहा है यहाँ पे। तो यही तरीका आपको याद रखना है। तो इसकी आकृति कैसी होती है? त्रिभुजाकार होती है, काले बॉर्डर पर चिन्ह सहित पीली पृष्ठभूमि। इसका बैकग्राउंड कैसा होता है? पीला।
बैकग्राउंड कैसा होता है? पीला होता है, है ना, येलो होता है, पीला बैकग्राउंड होता है। क्लियर है? चलिए, जैसे आप यहाँ पे देखेंगे कि संकट अथवा भय, मतलब सावधान किया जा रहा है, सावधान विद्युत आघात का भय। ये क्या है? विद्युत आघात के बारे में बता रहा है, डेंजर लिखा है 415 वोल्ट, है ना। इस प्रकार से आपको चीजें सुरक्षात्मक चिन्हों की मिल जाएंगी। जैसे आप यहाँ पे देखेंगे कुछ और चिन्हों को देखें, जैसे वार्निंग चिन्ह को देखेंगे, अगर आपको रिस्क ऑफ फायर दिखाना होगा तो त्रिभुज में ऐसे क्या दिखा देगा? आग जलती हुई दिखा देगा। इसका मतलब कि ये क्या है? वार्निंग साइन है, क्योंकि इसमें त्रिभुज बना हुआ है। रिस्क ऑफ इलेक्ट्रिक शॉक है ना, विद्युत का झटका। टॉक्सिक यानी कि यहाँ पे जहर खुराने का खतरा है। यहाँ पे आप देखेंगे तो कोरोजिव सब्सटेंस है। रिस्क ऑफ आयोनाइज रेडिएशन, ये तीन टाइप का फाइन बना हुआ है, यानी कि रेडिएशन, ये सूर्य टाइप का बना हुआ है, यानी कि लेजर बीम का यहाँ पे खतरा है। रिस्क ऑफ एक्सप्लोजन, यहाँ पे आप क्या देखेंगे, ओवर हेड यानी कि ऊपर से कोई खतरा आ सकता है, हेलमेट लगा के यहाँ पे जाओ, इस प्रकार से आपको देखने को मिलेगा। General warning, risk of danger, यहाँ पे आप देखेंगे फॉर्कलिफ्ट ट्रफ्ट, यहाँ पे आप देखेंगे कि फ्रेंगल रूफ वार्निंग साइन, यहाँ पे क्या देखेंगे ओवरहेड लोड, है ना, यहाँ पे मतलब कि ऊपर कोई सामान लटका हुआ है, बच के यहाँ पे जाइएगा। इसके अलावा मैंडेटरी साइन यानी कि जरूरी है ना, जरूरी जो आपको अंदर घुसना है वर्कशॉप में, तो यहाँ पे वियर हेड प्रोटेक्शन, यहाँ पे सर का हेलमेट लगा करके जाइए। आई प्रोटेक्शन, यहाँ पे वियर हियरिंग प्रोटेक्शन, काम का, कान का प्रोटेक्शन, वियर फुट प्रोटेक्शन, है ना, यहाँ पे आपको घुसना है अगर तो आपको पैरों में अच्छे जूते पहन करके ही घुसना है। वियर हैंड प्रोटेक्शन यानी कि ग्लव्स पहनना है। वियर रेस्पिरेटर यानी कि सांस लेने का खतरा हो सकता है, कोई केमिकल इंडस्ट्री है तो ये आपको करके जाना है। तो ये सारी चीज़ें हैं ना। वॉश हैंड, आप उस वर्कशॉप से निकल के आ रहे हैं तो हैंड वॉश करना आपको ज़रूरी है, ये मैंडेटरी साइन है। क्लियर है इतना चीज़? यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत है क्या? कोई दिक्कत नहीं। तो ये क्या हो गया आपका अनिवार्य चिन्ह हो गया। दुर्घटना, इन सब चीज़ों को अगर आप नहीं मानोगे तो आपके सामने एक बहुत ही दुखद परिणाम निकल करके आएगा, एक बहुत ही दुखद परिणाम आपको देखने को मिलेगा। वो दुखद परिणाम क्या रहेगा? दुर्घटना रहेगी। दुखद परिणाम क्या रहेगी? दुर्घटना रहेगी। तो सबसे पहले आपको सुरक्षा बरतनी है, सुरक्षा बहुत ज़रूरी है। सुरक्षा अगर आप बरतते हैं सही तरीके से दुर्घटना नहीं होगी। उसके बावजूद अगर सेफ्टी में किसी प्रकार की चूक हुई और दुर्घटना हो गई तो उस कंडीशन में आपके पास एक चीज़ आपको बननी चाहिए, वो क्या है? फर्स्ट एड यानी कि प्राथमिक उपचार। प्राथमिक उपचार।
यहाँ से आपका अगला टॉपिक स्टार्ट हो जाता है, क्या है आपका? प्राथमिक उपचार, है ना। अलग अलग टाइप के खतरे होते हैं, जैसे शारीरिक खतरे हो गए, केमिकल खतरे हो गए, बायोलॉजिकल खतरे। बायोलॉजिकल खतरा जैसे अभी कोविड वायरस, कोरोना वायरस आया था, कोई बैक्टीरिया है, है ना, उसको हम लोग बायोलॉजिकल खतरा में। साइकोलॉजिकल खतरा यानी कि कोई थकान, थक गया है व्यक्ति, ओवर टाइम कर रहा है, नशे में है, वो क्या है, साइकोलॉजिकल खतरा है। mechanical खतरा है ना, इसके बाद इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिकल खतरा, करंट का शॉक है ना, इस प्रकार के शॉक, अलग अलग प्रकार के आपके खतरे देखने को मिल सकते हैं। तो इन सब खतरों पे दुर्घटना हो जाने पर आपको क्या करना चाहिए, सबसे पहले आपको आना चाहिए एबीसी। एबीसी का मतलब फुल फॉर्म आपसे पूछता है तो वो क्या है आपका, एयर ब्रीथ सर्कुलेशन। सबसे पहले उस व्यक्ति को कहाँ ले जाएं आप, हवादार स्थान पर के ले करके जाएं, जहाँ पे हवा हो, आसपास भीड़ इकट्ठा हो तो उनको बाहर कर दें, हटा दें। उसके बाद उसकी सांसों को चेक करें कि सांस ले रहा है या नहीं। फिर उसके बाद उसके पल्स को चेक करें कि उसके ब्लड का सर्कुलेशन सही तरीके से हो रहा है या नहीं। एबीसी, इन तीन प्रक्रिया को आपको अपनाना है। उसके बाद हवा में ले जाना है, अगर वो सांस नहीं ले रहा है, है ना, अगर वो सांस नहीं ले पा रहा है, ब्रीदिंग नहीं कर पा रहा है, तो वहाँ पे आपको एक तरीका अपनाना है, वो क्या है, आर्टिफिशियल रेस्पिरेशन, यानी कि कृत्रिम श्वसन। कृत्रिम श्वसन की प्रणाली आपको अपनानी है, है ना। कृत्रिम श्वसन का अगर कोई फिगर है हमारे पास तो हम लोग देखते हैं, नहीं है। देखिए, कृत्रिम श्वसन की चार विधियां हैं, चार विधियां हैं आपकी कृत्रिम श्वसन। कौन कौन सी? सिल्वेस्टर विधि, सिल्वेस्टर विधि बहुत जरूरी चैप्टर है, यहाँ सवाल बनते हैं मेरे दोस्त, ठीक है। के बाद दूसरे नंबर पे क्या है, शैफर विधि। तीसरे नंबर पे क्या है, लाबोर्ड विधि। लाबोर्ड विधि को ही हम लोग एक नाम से और जानते हैं, मुंह से, मुंह द्वारा श्वसन। इसके अलावा फोर्थ नंबर पे क्या आ जाता है आपका, मशीनों द्वारा। चार विधि से आप क्या कर सकते हैं, ब्रीदिंग, यानी कि अगर किसी की सांस रुक गई है तो उसकी सांस को फिर से चलाने की आप कोशिश कर सकते हैं। जैसे सिल्वेस्टर विधि तब अपनाई जाती है जब व्यक्ति, रोगी या पेशेंट जिसको आप फर्स्ट एड दे रहे हैं, वो सीधा लेटा हो। सीधा लेटा हो मतलब पीठ के बल लेटा हो। जब रोगी पीठ के बल लेटा हो, और पीठ के बल कब लेटेगा, जब उसके सीने की तरफ चोट लगी होगी, पीठ के तरफ लेटा हो। इसका डायरेक्ट सीधा सा मतलब आप यही निकालेंगे कि सीने पे चोट लगी हुई है, है ना। और एक मिनट में 10 से 12 बार उसके सीने पे क्या करना है आपको, पुश करना है, फिर छोड़ना है, फिर पुश करना है, फिर छोड़ना है, है ना। तो 10 से 12 बार।
प्रति मिनट। देखिए एक गोल्डन आवर नाम का टर्म आता है, क्या आता है? गोल्डन आवर। एक डेढ़ साल में पिछले कई बार पूछा गया है गोल्डन आवर। जब किसी व्यक्ति की दुर्घटना होती है तो स्टार्टिंग का 30 मिनट का जो टाइम होता है ना, उसको हम लोग गोल्डन आवर कहते हैं। क्यों? क्योंकि वही 30 मिनट डिसाइड करता है कि व्यक्ति बचेगा या नहीं। अगर उस 30 मिनट से लेट हुआ तो व्यक्ति की मौत भी हो सकती है, है ना, चाहे छोटा छोटी सी दुर्घटना हो। तो गोल्डन आवर का मतलब होता है कि दुर्घटना होने का स्टार्टिंग का 30 मिनट, है ना, शुरू का 30 मिनट गोल्डन आवर के नाम से जाना जाता है। और साइफर विधि का मतलब क्या है कि अगर व्यक्ति पेट के बल लेटा हो, पेट के बल लेटा हो, है ना, यानी कि पीठ पे चोट लगी है, पीठ पर चोट लगी है, उस कंडीशन में आप क्या देखेंगे, सैफर विधि का उपयोग करेंगे। लाबोर्ड विधि, मुंह से मुंह श्वसन, जब ये सारी विधियां फेल हो जाती हैं तो आपको अपने मुंह से उस रोगी को, उस पेशेंट को क्या करना है, आपको सांस देना है। इसके लिए सबसे पहले अगर वो गुटखा, पान, तंबाकू इस प्रकार की कोई चीज़ों का सेवन करता है तो सबसे पहले उसके मुंह से उसको निकालना है, फिर उसकी जीभ को पकड़ के खींचना है, साइड में करना है, फिर अपने मुंह से उसको क्या करना है, हवा देना है तेजी के साथ, फिर उसके सीने को क्या करना है, दबाना है। ये प्रक्रिया भी आपको क्या करनी है, 10 से 12 बार करनी है एक मिनट में। ये सारी तकनीकी के अलावा मशीनों द्वारा भी कृत्रिम श्वसन दिया जाता है। तो ये क्या है, आपका कृत्रिम श्वसन है। अगर दुर्घटना हो जाए, ब्रीदिंग लेने में समस्या हो रही, तो ये चार विधियों का वर्णन किया गया है। इन चारों विधियों के बारे में आपको पता होना चाहिए। पूछेगा सवाल कैसे पूछेगा, कृत्रिम श्वसन की कितनी विधियां अपनाई जाती हैं, तो चार विधियां कौन कौन सी हैं, सिल्वेस्टर, साइफर, लाबोर्ड और मशीनों द्वारा। अगर व्यक्ति के सीने पे चोट लगी हो तो किस प्रकार की कृत्रिम श्वसन प्रक्रिया को हम लोग अपनाएंगे, तो वो आपकी सिल्वेस्टर विधि का प्रयोग करेंगे, है ना। सिल्वेस्टर मतलब कि सीने पे चोट लगा है तब वो पीठ के बल लेटा हुआ है, सीने पे चोट लगा है तो सीने के बल तो आप लेटाएंगे नहीं, उसको दिक्कत हो जाएगी। पेट के बल लेटा है तब पीठ पर चोट लगी है, उस समय साइफर विधि का प्रयोग करेंगे। लाबोर्ड विधि में हम लोग मुंह से मुंह द्वारा श्वसन करते हैं। गोल्डन आवर के बारे में पूछे तो ये चीज होगी। इसके अलावा कहीं कट छट गया है, कहीं पर रक्त का स्राव हो रहा है, खून बह रहा है, उसके लिए आपको प्राथमिक उपचार करना पड़ेगा। इसके लिए एक फर्स्ट एड बॉक्स हर जगह पे, आप बस में भी देखेंगे, सरकारी बस में फर्स्ट एड बॉक्स होता है, अच्छे अच्छे बिल्डिंग्स में आप देखेंगे फर्स्ट एड बॉक्स होता है, अच्छी अच्छी बिल्डिंग, हॉस्पिटल कहीं भी आप देखेंगे तो प्राथमिक उपचार का एक छोटा सा डिब्बा होता है जिसमें प्लस का सिंबल बना रहता है रेड कलर से। और साथ ही साथ हर एक बिल्डिंग में, हर एक हॉस्पिटल में, हर एक रेलवे मेट्रो में आपको फायर एक्सटिंग्विशर यानी कि आग बुझाने वाला एक यंत्र भी देखने को मिलता है, उसके बारे में भी आपको पढ़ना है। लेकिन अभी तो क्लास लंबी हो रही है, तो प्राथमिक उपचार।
प्राथमिक उपचार और साथ में आग और अग्निशामक यंत्र हम लोग अगले लेक्चर में देखेंगे, है ना, क्योंकि एक घंटे से क्लास अगर ज़्यादा हुई तो चीज़ें समस्या में पड़ने लगती हैं और आप लोग क्लास को देखोगे नहीं। उम्मीद करता हूँ, आशा भी करता हूँ कि आपको सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। बहुत ही बेसिक सी चीज़ थी, ये कोई पढ़ने पढ़ाने की चीज़ नहीं है, लेकिन हाँ चीज़ें हैं, जब चीज़ें स्टार्ट होती हैं, क्लास स्टार्ट होती हैं, तो ये सारी चीज़ें स्टार्टिंग से लेकर के चलना ज़रूरी होता है, इसलिए हमने ये आपको एकलव्य बैच डे वन पहला दिन था, ये सारी चीज़ें हम लोग कवर किया। इसके अलावा आगे जो भी आपके सिलेबस हमने बताए हैं वो सारे के सारे सिलेबस आपको एप्लीकेशन पे मिल जाएंगे, तो एप्लीकेशन आप लोग डाउनलोड करिए। फिटर अनुदेशक नाम से आपको बैच मिलेगा, है ना, इसमें आपको नोट्स, क्लास और साथ में मॉक टेस्ट भी देखने को मिल जाएगा। तो इस क्लास को यहीं पर रोकते हैं, मिलते हैं आपसे किसी अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।